Hello everyone, welcome to my channel. My name is Sarthak and आज GUIDELY के टेस्ट थे चार स्लॉट में, जो कि IBPS CLERK के लिए थे, वन टू एंड थ्री। ठीक है, तो मैंने सेकंड भी दिया था, थर्ड भी दिया था, फोर्थ भी दिया था। ठीक है, तो सेकंड का पहले रिज़ल्ट देखते हैं क्या रहा। इसमें आप देख सकते हैं सेवेंटी नाइन पॉइंट फाइव रहा है, एटी सेवन मैंने करे थे। ठीक है, इंग्लिश में twenty three attempted, twenty one and two incorrect, marks आए ट्वेंटी, ठीक है, पॉइंट फाइव। क्वांट में ट्वेंटी नाइन करे थे, ट्वेंटी नाइन के ट्वेंटी नाइन करेक्ट। ठीक है, इसमें रॉन्ग नंबर सीरीज़ छूट गया था। रीजनिंग में क्या था, रीजनिंग में पैंतीस तो कर दिए थे बट चार गलत निकल गए। ठीक है, तो बस यहाँ पर थोड़ा इंग्लिश में एक दो चीज़ें थी जो अजीब सी थी, तो उसे कर नहीं पाया मैं। ठीक है, वरना बाकी तो ठीक था ये पेपर। ठीक है, आप भी अपना स्कोर बताना इस वीडियो के नीचे कमेंट कॉलम में। ठीक है, सेकंड अगर किसी ने दिया हो तो सेकंड में क्या रहा उनका स्कोर। एंड अब चलते हैं थर्ड पे। आप देख सकते हैं थर्ड का स्कोर कितना बुरा दिख रहा है, बट वो बुरा इसलिए दिख रहा है क्योंकि रीजनिंग का सेक्शन ही अटैम्प्ट नहीं हुआ। और आप यहाँ देखो, आ, मैंने पूरा दिया था, मैंने ये पूरा अटैम्प्ट करा था पेपर, मेरे इसमें सेवेंटी एट या सेवेंटी सेवन अटैम्प्ट थे। और ये जब मैं सबमिट करा उसके बाद पता नहीं क्या हुआ, रीजनिंग में पैंतीस करे थे बट यहाँ पर ज़ीरो दिखा रहा है कि करे ही नहीं। ये क्वांट पूरा बीस मिनट दिया था तो यहाँ पर यह देख लो चौदह मिनट में इन्होंने सबमिट करा दिया। इंग्लिश करी थी क्योंकि इंग्लिश थोड़ा इसका मुझे मॉडरेट लग रहा था, ठीक है, तो ये तो पता नहीं क्या हुआ जी, सबमिट ही हो गया बीच में, मगर इसमें होता भी तो मेरे सेवेंटी फोर या सेवेंटी फाइव मार्क्स आते। ठीक है, एंड अब चलते हैं लास्ट वाले मॉक पे, जो कि स्लॉट नंबर फोर था। सबसे इजी लगा मेरे को ये स्लॉट। अगर मैं पहले की बात करूँ तो थर्ड वाला का मैथ्स थोड़ा अच्छा था और इंग्लिश अच्छा था, फिर उसके बाद सेकंड नंबर पे था, और सबसे इजी था ये स्लॉट फोर वाला। ठीक है, जिन्होंने दिया होगा उन्हें पता होगा कि ये इजी था। ठीक है, इंग्लिश एक गो में बन गई थी, आप देखो चौदह मिनट लगे हैं टोटल सत्ताईस क्वेश्चन करने के लिए, दो गलत हो गए, कोई बात नहीं। ठीक है, नेक्स्ट क्या था, क्वांट में तैंतीस करे थे मैंने, उसमें से भी एक गलत हो गया। एंड रीजनिंग देखो कितनी जल्दी हो गया था, रीजनिंग से पंद्रह मिनट में पूरे पैंतीस क्वेश्चन हो गए थे, मगर गलत हो गया यहाँ पे। एंड स्कोर बना है नाइन्टी टू। ठीक है, और आई होप कि आपने भी दिया होगा ये टेस्ट, क्योंकि अब सिर्फ दो ही दिन बचे हैं। अब मैं कल को तो मैं मॉक दूंगा नहीं कोई, मे बी शायद GUIDELY का एक और मॉक आया है, है ना, GUIDELY का एक और मॉक आया है, ये देखो। ठीक है, ये मे बी मेरा आखिरी मॉक होगा एग्ज़ाम से पहले, उसके बाद मैं कोई मॉक नहीं दूंगा। मैं क्या करूँगा, ये जो मॉक हैं इनके रिजल्ट्स को खोल के एनालाइज करूँगा बस, और कुछ नहीं करने वाला मैं। ठीक है, अब बस रिवीजन करूँगा, कल एक आखिरी मॉक, उसके बाद सिर्फ रिवीजन। और मैं आपको भी यही एडवाइस करूँगा कि अब, अब कुछ नया मत करना, नया इन द सेंस कल ही आखिरी मॉक देना, जिसको देना है वो दे, जिसको नहीं देना कोई बात नहीं। अब जो आपने करा है बस उसी को रिवाइज़ कर लो, वो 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 बहुत होगा।
ठीक है? क्योंकि हम नए के चक्कर में अभी नया करेंगे तो कुछ नहीं होगा, ठीक है? और प्रेशर आ जाएगा ऊपर से, क्योंकि जो आप यहाँ पर मार्क्स ला रहे हैं ना, जो अगर यहाँ पर 75 से 70 के बीच में ला रहे हैं ना, वो एग्ज़ाम में देखना वो गारंटी है कि 85 तक करेगा वो 85 प्लस क्योंकि ये लेवल थोड़ा अच्छा देते हैं, एग्ज़ाम से हल्का सा लेवल अच्छा रहता है। जैसा आपने अभी ऑलिव बोर्ड का दिया था, मैंने एक वीडियो डाली थी इससे पहले, जैसा एग्ज़ाम का लेवल रहता है वही ऑलिव बोर्ड ने लेवल दिया हुआ था। अगर मैं कंपेयर करता हूँ मॉक टेस्ट, ये जो स्लॉट नंबर फोर है उसका मैं बोल सकता हूँ कि हाँ एग्ज़ाम लेवल रहता है वैसा, ठीक है। तो अपने शेयर करना स्कोर वीडियो के नीचे, एंड ये एडवाइस थोड़ा ध्यान रखना कि अब कुछ नया ना करना, बस ये आखिरी टेस्ट देना है कल को, एंड उसके बाद सिर्फ रिवीजन पे ध्यान देना है, ठीक है। जिनका तीन को एग्ज़ाम है ऑल द बेस्ट, मेरा चार को है, एंड देखते हैं क्या होता है उस दिन। मैंने दिल्ली से अप्लाई करा था तो आज मैं दिल्ली जा रहा हूँ, ठीक है। और जब मेरा एग्ज़ाम होगा उसके बाद मिलते हैं रिव्यू के साथ, ठीक है। कल कोई वीडियो नहीं आएगी, मे बी तीन को आ जाए, एंड अब सीधा रिव्यू की वीडियो पे मिलते हैं, ठीक है। आई होप ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो, ठीक है। बस एडवाइस पे थोड़ा काम करना, एंड मिलते हैं अगली वीडियो में, and thank you for watching this video, thank you.